और बालो तुरा करूख करेंगे जहां का सियासी पारा रगातार हाई है रविन सिंग भाटी को धमकी मिली है निर्दली उमिद्वार रविन सिंग भाटी वहां से हैं आपको बदा दे कि भाती को भी सोशल मीडिया पर ही धमकी मिली है धमकी में नाम लिखा हुआ है ग्रोहिद गोधारा रविन सिंग भाती को सुधा जाने की धमकी मिली तो बड़ी खबर अपने दर्शकों को बदा रहे हैं आपने देखा कि हारी शौड़ी को भी धमकी मिली सोशल मीडिया के जरिये और अब खबर रविश सिंग भाती को भी लेकर मिल रही है बालो तरह से खबर है कि रविश सिंग भाती को जोकी निदली उम्मीदवार है सोशल मीडिया पर धमकी मिली और बड़ी बात ये है कि धमकी में रोहिद गोदारा का नाम लिखा हुआ है रविस सिंग भाठी को इस धमकी में कहा गया है कि सुधर जाएं नहीं तो अंजाम भूगतने के लिए तयार है वह सिरोही में गुजडात, ATS की टीम और ज्वोदपूर NCB की टीम ने साइक तुरूप से कारवाई को अंजाम दिया है टीम ने MDM ड्रग्स बनाने के एक फैक्टरी पर छापे मारी कुई और इस दोरान बताया जा रहा है कि टीम ने पचास करोड की ड्रग्स के साथ दो आरोपियों को हिरासत में लिया या फैक्टरी लंबे समय से चल रही थी ड्रग्स कुजडात और रादिस्थान के शेरों में सप्लाई किया जाता था और इस से तसकरी में आपको बताने की कई लोग जुड़े होने की आशंका भी है इस कारवाई के बाद भी अब जाच में कई चोकाने वाले खुलासे हो सकते हैं तो 50 करोड MGMA ड्रग्स बरामत की गई है और जिसके बाद इस कारवाई को और तेस कर दिया गया है बताया जा रहे कि जिन दो आरूपियों को गिरफ्तार किया गया इहरासत मिलिया गया उनसे पूस्ताच की जाएगी और संभावना ये जताई जा रही है कि इस पूरे मामले को लेकर के बड़े खुलासे हो सकते हैं जो कारवाई की है गुजरात ATS ने किया ऐसी जानकारी सामने निकल कर आ पा रही है तस्वीरे भी लगाता रहे हैं आपको अपकी टेलेविजन स्क्रेन पर दिखा रहे हैं पचास करोड की MDMA ड्रक्स बरामत की गई गुजरात ATS और NCB जोतपुर ने ये बड़ा परदाफाश किया बड़ी कारवाई की और माना जा रहे है कि पूछटाच के साथ अब और भी बड़े खुलासे हो सकते हैं इस मामले में दो आरोपियों की गिरफतारी हुई है यो ड्रक्स बरामत की गई है उसकी कीमत 50 करोड के लगभग बताई जा रहे है ये वही लैब जहां से ड्रक्स बरामत कुई जो है 50 करोड बताई जा रहे हैं मोके से दो आरोपियों को डिटेंड किया गया है और इनसे जो आगे जिस परकार जो सप्लाइ की जा रही थी उचको लेकर जो है कई जाँच अभी की की जा रही है ये कारवाई के बाद में पूरे सहर में हल्चली जो मच चुकी है लेकिन इस मामले में आपको बता दें कि यहाँ जो ड्रक्स सप्लाइर जो है राजिस्थान वा गुजरात के कहीं जीलों में जाकर जो इसकी सप्लाइ को अज़ाम देते थे लेकिन इसका सरगना अभी भी जो है पकड में नहीं आया है पुलिस जगा जगा अभी दबीश दे रही है और एटीएस की कारवाई के बाद में पुलिस मैकमा भी जो है अलेट मोड पर दिखता हुआ नजर आ रहा है कैमरा परसन के साथ मैं नियू जेटिंग के लिए प्रतिक सोलंकी सीरो राजस्थान की बज़े रही ये ज़रा देखिए रिल फाटक बंद होते ही थम जाता है शहर कई समय पर नहीं पहुँच पाते दफ़तर तो किसी की परिक्षा जाती है चूँच एम्बुलेंस में सासों की डोड जाती है टूँच चार दशक से हो रहा इंतिसाद विकानेर की सुधलो सरकार जिन का वक्त रोजी रोटी की आपा धापी तभी ट्वेन की आमद की इतिला पर रिल फाटक बंद हो जाता है आप कहेंगे ये भला कौन सी समस्या है और आत्मी को इस समस्या से दोचार होना ही पड़ता है लेकिन यहाँ बात इतनी भर नहीं है जी हाँ विकानेर में रेल पाटा कैसी समस्या बनी हुई है जो पिछले 40 सालों से भी जाधा वक्त से चली आ रही है 40 सालों से इसी लिए कि जिस वक्त रेल लाइन डाली गई तब ये शेहर की जरूरत थी लेकिन धीरे धीरे शेहर का विस्तार हुआ और अब वो रेल लाइन शेहर के बीचो बीच हो गई है 40 से 42 साल पहले इसके समाधान को लेकर चर्चा शुरू हुई लेकिन आज भी ये चर्चा तक्षी सीमित है दरसल शेहर के परपोटे से बाहर कोट गेट से निकलते ही दो रिलवे लाइन है जो शेहर को दो भागों में बाढ़ती है दिन में करीब 56 बार रिलवे फाटक कभी मालगाड़ी तो कभी रिलगाड़ी गुजरने के चलते बन होता है जिससे शेहर दो भागों में बढ़कर रुप सा जाता है ये कई वर्ष्टों से चलिया रही है समस्या जिससे काफी लोगों में परशानी हो रही है तो आप ये मतलब किसी भी सरकार का आनना हो जब पांग्रे सोचार भी कीज़े की हो हमें लाब होना चाहिए और समश्या का जन से जन समातान होना चाहिए दरसल कोटकेट टी एम रोट विका नेर का प्रमुक यवसाई केंद्र है शहर के प्रमुक बाजार की रूप में विका नेर का ये एक किलो मीटर शेतर खरिदारी का केंद्र शहर के अंदरूनी शेतर से मुख्य बाजार होते हुए कलेक्वट सही तमान सरकारी कार्याले इस पाटक को पार करने के बाद भी आते हैं पाटट बंद होने से कभी बच्चे परिक्षा देने नहीं पहुँच पाते, कभी करमशारी समय पर दफ्तर नहीं पहुच पाते और कभी कभी तो एंबुलेंस भी बस जाती। हर चुनाव में रेल पाटट मुद्दा रहता है, समस्या से निजात दिलाने के नाम पर वोट मांगे जाते हैं, लेकिन चुनाव निकलते ही, नेता और पाटियां इस मुद्दे को भूल जाती हैं, सत्ता गवाने के बाद वीडी कल्ला एक बार फिर मुद्दे पर हमला वर है लेकिन बीजेपी विधायक जेठान अंध्यात इसे गविट्दा से नहीं ले रही है तो मुझे कोई अतराज नहीं है, लेकिन जो समस्या हैं सामने कड़िये, उनका मुझे हल बता दो पिछले लंबे समय से राजनीतिक दल इस मुद्दे को लेकर राजनीति कर रहे हैं, लेकिन आम जन को इससे कोई फाइदा नहीं हो रहा है देखने वाली बात अब यह होगी कि भाज़पा और कांग्रेस में ठनी ये लड़ाई कब रुकती है और आम जन को कब तक इससा फाइदा होता है बिकानेर से नियूज 18 के लिए विक्रम जागरवाल चुरू से बड़ी कबर है जापर महिला को कुलाडी से काट डाला भोलेरी में 26 वर्ष्टे महिला पर कुलाडी से हमला हुआ है